हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th class की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका हमने चैप्टर नंबर 6 स्टार्ट किया था, TRIANGLE। ठीक है, इसका मैंने इंट्रो पार्ट और EXERCISE 6.1 ये अपलोड कर दी है, आप इसी प्लेलिस्ट में जाकर वो लेक्चर देख सकते हो। आज की क्लास में मैं आपको EXERCISE 6.2 पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है, जिसके कि हम क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 3 तक देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए स्टूडेंट, आपके सामने पहला सवाल लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 1 क्या है? In the given figure 1 and 2 DE parallel BC, find EC in first and AD in second. ठीक है, तो सबसे पहले ये क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले मैं आपको बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम बताना चाहता हूं, जो कि मैंने इंट्रो क्लास में आपको बता दिया है। इसी को हम थेल्स थ्योरम भी कहते हैं। ठीक, थेल्स थ्योरम आपको पता होना चाहिए, तभी आप क्या कर सकते हो, इन सवालों को सॉल्व कर सकते हो। तो एग्जाम्पल के लिए ये लिखा हुआ है, जैसे लिखा है ये पी क्यू आर, ठीक है, एक लाइन यहाँ से मैंने ड्रॉ की, ठीक है, इसको मैंने नाम दिया एस और टी। अब मैं ये बोल रहा हूं कि अगर एस टी पैरेलल है किसके, क्यू आर के, ध्यान से समझिए, एक TRIANGLE है पी क्यू आर, उसमें दो पॉइंट हैं एस और टी, इस लाइन को आपने मिला दिया और आप बोल रहे हो कि एस और टी, सॉरी एस टी और क्यू आर क्या है, पैरेलल। पैरेलल का क्या होता है सिंबल, एरो, ये पैरेलल है। ठीक है, ये दोनों लाइन कैसी हैं, पैरेलल हैं। पैरेलल का मतलब एक दूसरे को कभी ये इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। ठीक है, अगर ये पैरेलल हैं तो क्या स्टेटमेंट ट्रू होता है? स्टेटमेंट ये होता है कि P S upon S Q बराबर क्या होता है, पी टी अपॉन क्या होता है, टी आर। ठीक है, अगर ये स्टेटमेंट सही है तो ये प्रूफ सही होगा। ठीक, साथ ही और भी क्या बोल सकते हो आप कि इसके अलावा और क्या बोल सकते हैं हम कि जो पी एस है वो अपॉन क्या होगा, पी क्यू बराबर क्या होगा, पी टी अपॉन पी आर। ये दो स्टेटमेंट भी क्या होंगे, सही होंगे। ठीक है, या तो आप पी एस से लेके एस क्यू का अनुपात ले लो या पी टी से लेके टी आर का ले लो, ये दोनों क्या होते हैं बराबर। या फिर पी एस का पू-, पूरी लाइन पी क्यू से ड-, अनुपात ले लो या फिर पी टी का पूरी लाइन पी आर से ले लो, ये दोनों स्टेटमेंट, स्टेटमेंट क्या होते हैं, ट्रू होते हैं। क्लियर है, इन्हीं स्टेटमेंट की हेल्प से हम ये सवाल सॉल्व कर सकते हैं। तो यही बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम है या फिर यही क्या है, थेल्स थ्योरम है। तो इसी की हेल्प लेके हम सॉल्व करते हैं। चलिए इसको मिटा देता हूँ।
अब देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, डी ई पैरेलल बी सी, मतलब ये जो लाइन है डी ई वो क्या है, पैरेलल है बी सी के, ठीक है। अगर ये दोनों लाइन पैरेलल हैं तो क्या कॉन्सेप्ट होता है, ए डी अपॉन क्या लग जाएगा, डी बी, ठीक है, बराबर ए ई अपॉन क्या लग जाएगा, ई सी। यहाँ लगा दीजिए, ए डी की वैल्यू 1.5 ए और डी बी की वैल्यू कितनी दी है, 3, बराबर ए ई की वैल्यू 1 है और ई सी की वैल्यू आपको फाइंड करना है, ठीक है। यहाँ से आप क्रॉस मल्टीप्लाइड कर सकते हो, तो ई सी इंटू वन पॉइंट फाइव बराबर क्या हो जाएगा, 1 इंटू थ्री। तो ई सी की वैल्यू अगर आपको चाहिए तो 1.5 को आपको डिवाइड में लाना पड़ेगा, 1 इंटू थ्री क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 3 और अपॉन में क्या जाएगा 1.5, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, 1.5 से आप क्या करो, दशमलव हटा लो, दशमलव हटाओगे तो क्या जाएगा 1, और उसके बाद कितने डिजिट हैं, एक डिजिट है तो क्या जाएगा 1 0, ये ऊपर जाएगा तो ये जाएगा 3, और ऊपर जब भी कोई नंबर जाता है ये फ्रैक्शन वाला तो क्या हो जाता है, वो इंटरचेंज हो जाता है और इंटू में हो जाता है, मतलब पंद्रह बटे दस से क्या हो जाएगा दस बटे पंद्रह, ठीक है। 3 से कट जाएगा ये 5 बार और 5 से कट जाएगा 2 बार, मतलब ई सी की वैल्यू हमको कितनी मिल गई, ई सी बराबर 2 सेंटीमीटर, ठीक है। ये कितना आ गया 2 सेंटीमीटर। सेम ऐसे ही आप इसको भी सॉल्व कर सकते हो, इसमें भी आप अगर इन दोनों को पैरेलल ले लोगे तो क्या कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं हम, सेम यही कॉन्सेप्ट लग जाएगा, ए डी अपॉन डी बी बराबर ए ई अपॉन ई सी। तो ए डी की वैल्यू आपको चाहिए, ए डी अपॉन डी बी की वैल्यू कितनी दी है 7.2, ठीक है। यहाँ कितना जाएगा, ए ई की वैल्यू 1.8 और ई सी की वैल्यू 5.4। क्रॉस मल्टीप्लाइड कर दोगे आप, क्या हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाइड यहाँ इसका यहाँ, है ना, मतलब 5.4 इसके इंटू में आ गया, यहाँ जाएगा 1.8 इंटू क्या जाएगा 7.2। अब ए डी चाहिए आपको तो ए डी यहाँ आ जाएगा डिवाइड में कितना 5.4। अब देखिए यहाँ से दशमलव आप हटा सकते हो क्योंकि इसके बाद भी एक डिजिट है, इसके बाद भी एक डिजिट है, ये दशमलव हट गया, ये हटा दिया हमने, सिर्फ इसका दशमलव रहेगा। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, 18 इंटू ये बहत्तर बटे क्या जाएगा चौवन। अब आपने क्या किया, यहाँ से दशमलव हटाया तो दशमलव की जगह 1 और 8 की जगह क्या जाएगा, एक डिजिट है तो 0, ठीक है। इतना समझ में आ गया। इसको कैंसिल कर दीजिए, 18 से डायरेक्ट कट जाएगा 3 बार, अठारह तीन चौवन, और ये कट जाएगा 3 से 24 बार, मतलब चौबीस बटे दस। तो ए डी बराबर कितना आ गया चौबीस बटे दस, जो कि क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर 10 को आप दशमलव लगाओगे तो एक डिजिट बाद क्या जाएगा 2.4, ये डेसिमल आ जाएगा। मतलब ए डी की वैल्यू कितनी दे दी हमें 2.4 सेंटीमीटर। क्लियर है, क्वेश्चन नंबर 1 समझ में आ गया। चलिए अगला सवाल आप देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2।
क्या बोल रहा है देखो, E and F are points on the side PQ and PR respectively of a triangle PQR। ठीक है, for each of the following case cases state whether EF parallel QR। मतलब हमें ये वैल्यूज दी गई हैं और हमसे पूछा गया है इनके आधार पर बताओ कि ई एफ जो है क्या वो पैरेलल है क्यू आर के कि नहीं है। तो जब ये पैरेलल होते हैं तो हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर अगर लिखोगे आप जब ये पैरेलल होंगी दोनों लाइन तो क्या लिख सकते हैं, पी ई अपॉन क्या जाएगा, P E upon E R बराबर क्या होता है, P F upon F R, ऐसा होता है। जब ये दिया हो तो ये लिख सकते हैं हम कैसे, थेल्स थ्योरम की मदद से। थेल्स थ्योरम मैंने बिल्कुल डिटेल में आपको इंट्रो पार्ट में बताया है, वहां जाकर आप देख सकते हो। अगर ये स्टेटमेंट है तो हम ये लिख सकते हैं, अगर ये स्टेटमेंट है तो इसका रिवर्स भी, उल्टा भी क्या होता है, सही होता है। अगर ये इस तरह से बराबर आ जाए तो हम क्या कह सकते हैं कि ये दोनों लाइन क्या है, पैरेलल। ठीक है, तो हमें इस बार उल्टा पूछा है, हमें ये वैल्यूज दे दी गई हैं और हमें बताना है कि ये पैरेलल होंगी कि नहीं। तो हम क्या चेक करेंगे, ये जो रेशियो है ये इक्वल आ रहा है कि नहीं। अगर रेशियो इक्वल आएगा तो हम क्या बोल सकते हैं, दोनों लाइन क्या है, पैरेलल, और नहीं आ रहा तो हम क्या बोलेंगे, दोनों लाइन पैरेलल नहीं है। क्लियर। तो यहाँ से आप देख सकते हो पी कितना दिया है 3.9, ई क्यू कितना दिया है 3, पी एफ कितना दिया है 3.6 और एफ आर कितना दिया है 2.4। ये वैल्यूज दी हैं, हम ये स्टेटमेंट चेक करेंगे, अगर इक्वल आ गया तो हम क्या बोल सकते हैं, ये दोनों क्या हैं, पैरेलल। तो क्या लिखेंगे, 3.9 अपॉन 3 बराबर आना चाहिए किसके, 3.6 अपॉन क्या आना चाहिए, 2.4। अब दोनों इक्वल आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, इसको कैंसिल कर सकते हो आप, कितना जाएगा ये 1 पॉइंट क्या जाएगा 3। ठीक है, तीन कम तीन, तीन तीन नौ, दशमलव लग जाएगा। अब एक दशमलव यहाँ से हटा सकते हो, इसको भी हटा सकते हो आप। ये किससे कट जाएगा, देखो ये किससे कटेगा, तीन से काट सकते हैं हम, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, है ना, तीन से आठ बार, फिर दो से कट जाएगा, दो चौके आठ और दो छंग बारह, दो तीन छः, दो दूनी चार, तीन बटे दो कितना आएगा वन पॉइंट फाइव। देखो one point three is equal to one point five हो सकता है क्या, इक्वल नहीं है, ये दोनों जो वैल्यू है वो इक्वल नहीं आ रही, इसका मतलब इस केस में ई एफ जो है वो पैरेलल नहीं है किसके, क्यू आर के। ठीक है, आगे समझ में, अगर इक्वल आता तो आप क्या बोल देते, दोनों पैरेलल। क्लियर। अब अगला देखते हैं, सेम वही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू, वैल्यूज चेंज हो गई हैं। देखिए पी ई की वैल्यू कितनी दी है फोर, क्यू ई की वैल्यू कितनी दी है फोर पॉइंट फाइव, पी एफ कितना दिया है एट और आर एफ कितना दिया है नाइन। अब हम इसमें भी चेक करेंगे, रेशियो इक्वल होगा तो हम कह देंगे दोनों पैरेलल हैं और नहीं होगा तो पैरेलल नहीं है। तो फोर अपॉन क्या आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव। ठीक है, बार बार आप ये स्टेटमेंट लिख सकते हो, आप खुद ही लिख लेना, मैं नहीं लिख रहा हूँ, आप स्टेटमेंट लिख कर ही सॉल्व करना कि इनका रेशियो कैसे बनेगा, पी अपॉन ई क्यू बराबर P F upon F R. ठीक है, फिर यहाँ आ जाएगा कितना एट बाई नाइन।
अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या जाएगा, ये 45 और यहाँ दशमलव हटेगा तो नीचे क्या जाएगा 10। आप इसको ऊपर लेके जाओगे तो कितना हो जाएगा, फोर इंटू पैंतालीस बटे दस से क्या हो जाएगा, दस बटे पैंतालीस, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो, आप इसको 5 से काट सकते हो, 5 से कट जाएगा 9 बार, 5 दूनी 10, कितना आ गया एट बाय नाइन। और इसके इक्वल में भी क्या है, यहाँ क्या दिया है एट बाय नाइन। इस केस में देखिए ये जो रेशियो आ रहा है, अनुपात आ रहा है, वो क्या आ रहा है, इक्वल आ रहा है, मतलब आप कह सकते हो कि ई एफ क्या है, क्यू आर के पैरेलल, ठीक है। इस स्टेटमेंट से हम क्या बोल सकते हैं, E F parallel to Q R. Clear, आगे समझ में। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने आ गया है, 2 का, क्वेश्चन नंबर 2 का क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। इसमें भी हमें चेक करना है, लेकिन इसमें थोड़ा सा वैल्यूज चेंज कर दी गई हैं। पी ई की वैल्यू देखिए कितनी दी है, 0.18, ठीक है। उसके बाद पी क्यू की वैल्यू दी है, मतलब ये ई आर ई क्यू ना दे करके हमको पूरी वैल्यू दे दी गई है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी वैल्यू। पी क्यू की वैल्यू कितनी दी गई है, 1.28, ठीक है। फिर हमें क्या दिया है, पी एफ की वैल्यू दी है 0.36, फिर उसके बाद हमें पूरी वैल्यू दे दी गई है पी आर की 2.56। तो मैंने आपको दोनों तरह से स्टेटमेंट बताया है कि पी ई, अगर आप पी ई लोगे तो पूरा पी क्यू भी ले सकते हो, P E upon P Q is equal to क्या होना चाहिए, पी एफ अपॉन क्या आना चाहिए, पी आर। ये स्टेटमेंट भी आप चेक कर सकते हो, ज़रूरी नहीं आप हमेशा ई क्यू ही लो या एफ आर ही लो, पूरी वैल्यूज़ का रेशियो भी क्या होता है, इक्वल होता है। अगर ऐसा इक्वल आ गया तो आप बोल सकते हो कि दोनों लाइन क्या है, पैरेलल। तो इसी के लिए आप चेक कर लो, पी कितना है 0.18 अपॉन में क्या है 1.28, ठीक है। फिर यहाँ क्या जाएगा, पी एफ की वैल्यू कितनी दी है हमको 0.36 और पी आर की वैल्यू 2.56, ठीक है। यहाँ से दशमलव के बाद दो डिजिट, यहाँ भी दशमलव के बाद दो डिजिट हैं, दोनों से दशमलव काट सकते हैं हम, कितना जाएगा अठारह बटे एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। यहाँ भी दशमलव के बाद दो डिजिट हट जाएगा, यहाँ भी दो डिजिट, तो कितना जाएगा छत्तीस बटे दो सौ छप्पन। इसको सॉल्व कर सकते हैं, दो से काटोगे अट्ठारह और इसको काटोगे तो ये जाएगा 128। देखो लेफ्ट हैंड इक्वल टू क्या आ रहा है, राइट हैंड, है ना, मतलब दोनों के जो अनुपात हैं वो क्या है, बराबर हैं। तो हम कह सकते हैं कि ई एफ क्या है, पैरेलल है किसके, क्यू आर के। क्लियर, ये स्टेटमेंट सही होगा। आगे समझ में, अब क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। अब आ गया क्वेश्चन नंबर 3, देखिए in the given figure L M parallel C B and L N parallel C D, then prove that A M, A M upon A B बराबर A N upon A D. हमें क्या बताया गया है, देखिए एल एम, ये जो एल एम है ये किसके पैरेलल है, ये सी बी के पैरेलल, हमने बना दिया, ये पैरेलल का सिंबल होता है। फिर L N parallel C D, L N जो है वो किसके पैरेलल है, सी डी के, ये हमने बना दिया इसके। एक एक एरो है मतलब ये इसके पैरेलल है, दो दो एरो मतलब ये इसके पैरेलल। क्लियर। अब देखिए अगर ये इसके पैरेलल है, ये पहला स्टेटमेंट अगर मैं लिखूं कि L M parallel C B, अगर ये दोनों लाइन पैरेलल है तो इनका जो रेशियो होगा साइड्स का वो क्या होगा, इक्वल होगा। ठीक है, कैसे इक्वल होगा, देखो ए एम अपॉन क्या होगा ए बी, हम पूरा ले लेते हैं क्योंकि हमें ए बी प्रूफ करना है, ए एम अपॉन पूरा ले लेते हैं ए बी, ठीक है, बराबर किसके होगा, ए एल अपॉन किसके, ए सी के। ठीक है, कहाँ से लिख दिया हमने ये, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से या थेल्स थ्योरम से लिख दिया हमने ये। ठीक है, ये हो गया हमारे क्वेश्चन वन। अब देखते हैं हम एल एन जो है पैरेलल है किसके, सी डी के, तो इसका अगर ये पैरेलल पैरेलल लाइंस हैं तो हम क्या लिख सकते हैं कि A N upon A D, ध्यान से देखना, A N upon A D बराबर क्या होगा, A L upon A C, यही होना चाहिए। कहाँ से लिख दिया हमने, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से या थेल्स थ्योरम से। ठीक है, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर टू। अब आप देखो इक्वेशन वन इक्वल टू आप क्या सक, कर सकते हो, इक्वेशन टू कर सकते हो। क्यों, इसका राइट हैंड देखिए यहाँ पर और इसका राइट हैंड देखिए, दोनों एक सा है। अगर ये दोनों आपस में इक्वल हैं तो ये दोनों भी आपस में क्या हो सकते हैं, इक्वल होंगे। ठीक है, मतलब A M upon A B इसके बराबर होगा A N upon A D के बराबर। ठीक है, by equation one and two आप ये डायरेक्ट लिख सकते हो। यही हमें प्रूव करना था तो ये हमने क्या कर दिया, प्रूव कर दिया। क्लियर है, आगे समझ में। तो ये थे हमारे क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, अगर आपको कहीं पर कोई डाउट हो या कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। So thanks for watching, for more update please like share and subscribe.